जिसके जरीए आम आदमी सरकार की योजनाओं के बारे में सीधे सुझाओ भेज सकता है 26 जुलाई 2014 को लाँच की गई इस वेबसाइट में लगभग 9 लाख रजिस्टर्ड यूजर है इस वेबसाइट के 5 प्रतिशत रजिस्टर्ड यूजर और प्रवासी भारतिये हैं जो बाहर रहते हुए भी सरकार की योजनाओं के लिए अपने सुझाओ दे सकते हैं जब भी सरकार का कोई बंत्राले या विभाग कोई नई योजना लेकर आता है माईजियोवी.in के जरिये लोगों से उसके लिए सुझाओ लिए जाते हैं लोगों के दौरा दिये गए या सुझाओ तैसमे खत्म होने के बाद माईजियोवी की टीम के दौरा सम्मंधित विभाग को भेजे जाते हैं इस माध्यम से विभिन विभाग विभिन मंत्राले जो भी कार्य कर रहे हैं जिन भी नई योजनाओं या परियोजनाओं के ओपर अभी विचार चल रहा है उन योजनाओं परियोजनाओं को उन नीतियों को कैसे तयार किया जाए कि वो अधिक से अधिक नागरिकों की सोच के आधार पर उनकी आवशकताओं के आधार पर उनको बनाया जा सके जिससे कि उनकी सफलता सुनिश्चित की जा सके सरकार की नई योजनाओं और अभियानों के लिए प्रतिक्षन और नारे आदी बनाने के लिए लगभग सवा लाख लोग 166 कारियों के लिए mygov.in के ज़री अपना योगदान दे चुके हैं जिनमें से कुछ को सरकार ने सम्मानित भी किया है प्रधान मंत्री जन धन योजना के लोगों की विजेता हैं बैंगलोर करनाटका की प्रिया शर्मा इन्हीं दिया जा रहा है 25,000 रुपे का परस्कार और प्रशस्ति पत्र mygov.in के discussion section में 188 अलग-अलग मुद्दो पर हो रही बहस में अभी तक 5 लाख से ज्यादा कमेंट आ चुके हैं और ब्लाग section में लोग अलग-अलग मंत्रालियों द्वारा चलाए जा रही योजनाओं से जुड़े ब्लाग पढ़ सकते हैं प्रधानमंत्री कारियाले के लिए बन रहे एप के लिए भी mygov.in ने गूगल के साथ मिलकर एक competition भी आयोजित किया जिसके लिए अब तक 69,000 लोगों ने अपने विचार दिया है mygov.in को National Informatics Center ने डिजाइन किया है और cloud sourcing के इतने बड़े मंच से आ रहे है डेटा के प्रवंधन के लिए सरकार ने consulting firm Price Waterhouse Cooper से करार किया है प्रधानमंत्री के मन की बात कारिकरम के लिए सवाल भी लोग mygov.in के जरीए भी पूछते हैं वे अबसाइट पर आये लोगों के सभी सवाल फिर प्रधानमंत्री कारियाले को भेजे जाते हैं किसी बे सरकार के लिए जरूरी है कि वो आम आदमी के हितों के लिए काम करे और उनकी सुझावों पर अमल करे mygov.in एक ऐसा प्लैटफॉर्म है जो ना केवल लोगों को सरकार के योजनाव में सुझाव देने के लिए मदद करता है बलकि इसके जर्ये लोग प्रधान मंत्री से सीधे सवाल भी पूछ सकते हैं कैमरामेन जकपाल सिंग के साथ प्रतम दिवेडी टीडी न्यूज